Hello friends, welcome back to my channel innovative naazhr H R. तो फ्रेंड्स, आज की जो टॉपिक है हमारी वो ये है फ्रेंड्स कि Employment Confirmation Letter क्या होता है। ठीक है, बहुत से सारे सारे लोग को कन्फ्यूजन है कि ये ज्वाइनिंग के टाइम पे मिलता है क्या, या फिर ये टू टू थ्री मंथ्स के बाद मिलता है क्या, या फिर ये फिफ्टीन डेज़ के बीच में मिलता है क्या। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं कि Employment Confirmation Letter होता क्या है, पहले वो समझ लीजिए आप। ठीक है, Employment Confirmation Letter ये होता है फ्रेंड्स, जैसे कि हम किसी कंपनी में ज्वाइन किए हैं, ठीक है, तो वहाँ की जो पॉलिसी होती है, टर्म्स कंडीशंस होते हैं, हम लोग चलिए एग्जांपल ले लेते हैं। ठीक है, किसी कंपनी में एक्स वाई जेड कंपनी है, वहाँ पे जो पॉलिसी है आपकी प्रोबेशन पीरियड की। प्रोबेशन पीरियड क्या होता है फ्रेंड्स, इस पर तो मैं वीडियो बनाऊंगी बट मैं अभी बता देती हूँ आपको कि प्रोबेशन पीरियड ये होता है फ्रेंड्स, किसी कंपनी में जब हम ज्वाइन करते हैं, ठीक है, तो आ, उसकी पॉलिसी होती है फ्रेंड्स थ्री मंथ्स की या सिक्स मंथ्स की। उसमें जनरली जो कंपनी होती है, जो एच आर्स होती हैं, तो प्रोबेशन पीरियड में वो दे, ये देखती हैं कैंडिडेट्स में कि आ, आपका एक समझ लीजिए वो एक तरह का ट्रेनिंग पीरियड होता है, ठीक है, कि उसमें आप बहुत सारी चीज़ें आपकी ऑब्ज़र्व की जाती हैं, आपका जो वर्क एक्सपीरियंस है, आपका जो काम है, आपकी जो स्किल्स है, आपकी जो बिहेवियर है, आप वर्क को लेकर कितने ज़्यादा सीरियस हो, मतलब कि सारी जो होती है ना अच्छी खूबियाँ, ठीक है, तो वो सारी चीज़ आपकी देखी जाती है, ऑब्ज़र्व की जाती है। प्रोबेशन पीरियड में आपको बहुत अच्छा अपना दिखाना पड़ता है, अपना रोल, अपने वर्क को लेकर के बहुत ज़्यादा इफ़िशियंसी दिखानी पड़ती है अपनी, ठीक है, इफ़ेक्टिव वर्क दिखाना पड़ता है, तो फिर आप एक कंफर्म एम्प्लॉय उस कंपनी में होते हैं। ठीक है, तो प्रोबेशन पीरियड जो है फ्रेंड्स, आप किसी भी कंपनी में ज्वाइन कीजिएगा तो ये आपको देखने को, फेस करने को मिलता है। ठीक है, तो हम लोग बात कर रहे थे फ्रेंड्स Employment Confirmation Letter के ऊपर, ठीक है, कि एम्प्लॉय Confirmation Letter क्या है। तो ये रिलेट करता है एक्चुअली प्रोबेशन पीरियड से, इसलिए मैंने आपको बताया। जैसे कि किसी भी कंपनी में हमने ज्वाइन किया तो फर्स्ट ऑफ ऑल कि आपको वो थ्री मंथ्स का या सिक्स मंथ्स का प्रोबेशन पीरियड आपका रहेगा, इस तरीके से वो आपको आ, मतलब कि बताते हैं। ठीक है, तो जैसे कि आपका प्रोबेशन पीरियड ओवर हो गया, ठीक है, अब आपकी रिव्यू की बारी है, तो आप इस बात को अपने माइंड में रखें कि जब आपका प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट हो गया हो या आपको भी मालूम हो कि मेरी जो प्रोबेशन पीरियड है मेरी डेट ऑफ ज्वाइनिंग से कंप्लीट हो चुकी है, तो अगर आपको एच आर नहीं बुलाए हैं अभी तक तो आप खुद से जाके उनसे बात करें। ठीक है, क्योंकि जनरली देखा जाता है कि जब ऑफ़र Letter मिलती है और किसी को अगर प्रोबेशन पीरियड में रखना है तो जो एच आर्स होते हैं, जो कंपनी के सीनियर्स होते हैं, वो Letter में मेंशन कर देते हैं इस चीज़ को कि आपका जो प्रोबेशन पीरियड होगा इसमें आपके वर्क को देखा जाएगा, आपके वर्क को देखा जाएगा और आपके जो भी उसमें क्लाउजेस दिए हुए होंगे, सारे पॉइंट्स, जो भी चीज़ें रहेंगी वो सारी मेंशन रहती हैं। तो जब आप ऑफ़र Letter भी रिसीव करें, अगर आप प्रोबेशन पीरियड पे हो, तो आपका आपको प्रॉपर पढ़ना चाहिए, रीड करना चाहिए कि आपके Letter में क्या क्या चीज़ें, क्या क्या मेंशनड हो रही हैं।
तो फ्रेंड्स ये सारा चीज़ तो हो गया कि Letter में क्या क्या होगा वो आपको पढ़ लेना है। तो जब आपकी जो प्रोबेशन पीरियड है जब वो ओवर हो जाती है तो आपको बात करना पड़ेगा अपने एच आर से कि मैम मेरे को Letter नहीं मिला है Confirmation का कि मैं प्रोबेशन पीरियड के बाद मैं कंफर्म एम्प्लॉय हूँ यहाँ पे। तो आ, ये जो चीज़ है वो आपको लेनी पड़ेगी। समटाइम्स देखा जाता है कि लोग अपॉइंटमेंट Letter बोलते हैं तब देंगे जब आपका प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट होगा तब, ठीक है। तो ये जो केस है ना फ्रेंड्स, इस केस में आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप अपने प्रोबेशन पीरियड को लेके थोड़ा सा सीरियस हों, ठीक है। और आपके पास Employment Confirmation Letter Letter होना बहुत ज़रूरी है। और मैं एच आर से भी कहती हूँ कि जिनके पास ये पॉलिसी उन्होंने नहीं रखा है या फिर वो Letter ये प्रोवाइड नहीं करते हैं अपने एम्प्लॉय को, तो ये बिल्कुल सही नहीं है। क्योंकि पहली बात कि ये लॉस हमेशा एम्प्लॉय को ही होता है, इसका जो प्रॉब्लम है वो एम्प्लॉय ही फेस करते हैं। क्योंकि जब तक अपॉइंटमेंट Letter नहीं होगा उसके पास या फिर वो Confirmation Letter नहीं होगा तो आपको वो कभी भी डिनाई कर सकते हैं, आपसे वो कभी भी कह सकते हैं, एम्प्लॉय जो एच आर्स हैं, जो कंपनी है वो कभी भी कह सकती है आपसे, ये कह सकते हैं वो लोग फ्रेंड्स कि आप क्या कहते हैं कि मेरे Letter में वो चीज़ तो मेंशन ही नहीं किया था, अपने ऑफर Letter में मैंने लिखा ही नहीं है कि Employment Confirmation Letter कोई चीज़ होती है, या फिर आपकी परफॉर्मेंस मुझे समझ नहीं आई, मुझे ठीक नहीं लगी, या फिर कोई भी ऐसी फीडबैक दे करके आपको उस जॉब से निकाल सकते हैं, ठीक है। डायरेक्टली ये आपकी जॉब पर बात आ जाती है। तो जो प्रोबेशन पीरियड है उसको प्रॉपरली एनालाइज करना है अपने एच आर को भी, ठीक है, और आपको भी अपनी फीडबैक अच्छी दिखानी है ताकि जो फीडबैक जाए वो उससे थोड़ा इम्प्रेस हो और आपके लिए प्रॉपरली Letter रेडी हो, आपको मिले। तो कहने का मतलब ये है फ्रेंड्स कि आपको जो Employment Confirmation Letter है इसमें जनरली होता ये है कि आपको वो मेंशन्ड ये करेंगे उसमें कि आपका जो इस टाइम से आपका नेम एंड एवरीथिंग ऑल, जितनी भी चीज़ें होती हैं, name, department, designation and address, mobile number, whatever जो भी, वो सारी चीज़ें, ये सब बताने की चीज़ें नहीं है, Letter का फॉर्मेट है एक्चुअली। तो ये सारी चीज़ें Letter में मेंशन करने के बाद वो ये मेंशन करेंगे उसमें कि ये जो बंदा है, जो एम्प्लॉय है, वो इस डेट ऑफ ज्वाइनिंग से इस डेट ऑफ ज्वाइनिंग तक प्रोबेशन पीरियड पे था। अब ये प्रोबेशन पीरियड पे नहीं है, ये कंफर्म्ड एम्प्लॉय हो चुका है हमारा, और वो कॉन्ग्रेचुलेट भी करेंगे आपको इस चीज़ पे, ठीक है। उस Letter में मेंशन्ड होगा ये थोड़ा लाइन एडवांस में। तो इस तरीके से वो आपको Letter मिलता है, उसकी ओरिजिनल कॉपी Letter पैड पे होगी और स्टैम्प साइन प्रॉपर रहेगा, then वो आप रिसीव कर लें और उसकी एक कॉपी जो होते हैं वो एच आर अपने फाइल्स में रखते हैं, ठीक है। तो employment confirmation letter actually relate करता है हमारे जॉब से, हमारी जॉब सिक्योरिटी से, ठीक है। तो आप बात कर सकते हो, या फिर बीच में कभी आपसे बोला गया कि आपकी जो प्रोबेशन पीरियड थी वो इतनी नहीं इतनी थी, आपका जो परफॉर्मेंस था वो ठीक नहीं था, इसलिए हम लोगों ने बैक कर दिया उस डेट को, तो आप इस टाइम पे अपने Letter को लेकर के बात कर सकते हैं कि मैम मेरी जो प्रोबेशन पीरियड थी वो तो ओवर हो चुकी, अब तो मैं एलिजिबल हूँ सारी बेनिफिट्स और फैसिलिटी के लिए, और मेरे को अपॉइंटमेंट Letter भी मिलना चाहिए, मेरे को पेड लीव्स भी मिलनी चाहिए, जो भी फैसिलिटी उस कंपनी में जो भी पॉलिसी वो प्रोवाइड कर रहे हैं, तो आप उसके लिए बात कर सकते हैं। अगर आप इस Letter को रिसीव कर लिए हैं या फिर इस Letter पर डिस्कशन हो चुकी है तो, क्योंकि प्रोबेशन पीरियड पे आप कुछ नहीं हो उस कंपनी के लिए, ठीक है। वो कंपनी आपको कभी भी निकाल सकती है, कभी भी टर्मिनेट कर सकती है। वो जब ऑफ़र Letter मिलता है ना, वो थोड़ा ऐसा कुछ डिज़ाइन किया जाता है प्रोबेशन पीरियड वाले लोगों के लिए। ऐसा रहता है फ्रेंड्स उसमें कि वो मेंशन रहता है कि लाइक अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं लगी तो हम लोग आपको कभी भी रिज़ाइन मतलब अपने इस जॉब पोजीशन से आपको हटा सकते हैं, या फिर विदाउट एनी रीज़न बताए हुए हम लोग आपको निकाल सकते हैं। अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही तो आपको ये फैसिलिटी या फिर ये बेनिफिट्स नहीं मिल सकती हैं, आपको ये लेटर्स नहीं मिल सकता, आपको वीक ऑफ नहीं मिल सकता। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं वो मेंशन करते हैं अपने लेटर्स पे, पॉइंट्स लिखते हैं ताकि आप उसको एक्सेप्ट करें, फिर वो कंपनी को ज्वाइन करें, प्रोबेशन पीरियड अपना वहाँ पे टाइम दें, आप जॉब करें, उसके बाद फिर आपको वो कंफर्म्ड एम्प्लॉय करते हैं। तो अगर आप किसी भी कंपनी में, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अगर आप प्रोबेशन पीरियड पे हो तो आपको ये Letter के बारे में बात करनी चाहिए और ये सारी डॉक्यूमेंट्स आपको एच आर से डिस्कस करके लेनी चाहिए, क्योंकि ये एक पार्ट है एच आर के लिए भी और एम्प्लॉय के पास भी ये सारे डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो, इसमें इंफॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो, तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा लोगों के साथ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि अभी और भी लेटर्स पे मैं बात करने वाली हूँ कि क्या रिक्वायरमेंट होती हैं, क्या हमें रिक्वायर्ड है, लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इस चैनल पे। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा फ्रेंड्स, ओके।